सब्सक्राइब कैसे आप सब आए हो आप सब अच्छे होंगे फिर सब्सक्राइब मेरे यूट्यूब चैनल करिये कोचिंग ब्लॉक्स में मैं हिमन कुमार आपके साथ सो यार कुछ दिन से थोड़ी तबियत ऐसे नॉर्मल चले गए तो सोचा कि आज यार एक वीडियो पोस्ट करते हैं तो आज मैं बहुत बेस्ट इंफोर्मेशन आपके साथ सेयर करने वाला हूं आज हम बात करने वाले हैं कौन सा वर्क अच्छा रहता है बैंकिंग सेक्टर में ऑपरेशन वर्क और रिटेल बैंकिंग वर्क ऑपरेशन हो गया आपका वह मैं आज आपको पार डिवाइट करने वाला हूं और उसके साथ साथ हम रिटेल बैंकिंग में बात करने वाले है से से लिलेटेड तो ऑपरेशन बर्क बेस्ट रहता है या से रहता है डिवाइट कर लेंगे हम दो चीजिजों को ठीक है वाइट बोर्ड नहीं है आज वाइट बोर्ड में थोड़ा खरावी आचुकी है आहिए पर मार कर चाहिए तो वह मिट नहीं रहा हम यहीं पर डिसकस क सब जह से पहले भात करेंगे सब्सक्राइब करना चाहिए टो सब्सक्राइब करना चाहिए उनको लगता है इस Tuff I know sales is tough But operation work is not easy कोई भी काम आपका यहां पर easy नहीं है कोई भी काम में आपका रिलैक्स Eifter नहीं है कोई भी काम बेना target pressure के नहीं है सबसे पहली बात अगल आप banking sector join करना चाहते हैा है तो आप एक चीजद अपने माइन में बिठा लीजी सबसे पहले कि पिरेशर तो रहेगा रहेगा थार्गेट भी रहेगे जब लाइक सबसे entrepreneurs की job की हम बात करते हैं बैकेंड की job जीसे हम बहुते हैं ओप्रेशन जो और ऐसे credit manager एस method यह सब operations की job में account होटे एक होग वह आपका होगी या operations की जौब कोई आपका files वगएरा आगें files वगएरा पर काम करना ठीक है और आपका applications वगएरा पर काम करना ठीक है तो जहां पर sales नहीं है वो operation वर्क है back-end का वर्क है चाहे वो फिर IT से related हुँ चाहे वो आपका loan से related हो कोई भी loan वगएरा या कोई भी other HR से related हो कोई भी other system से related हो जहां sales नहीं है वो operations का काम है operations काम में सबसे ज़्यादा benefit यह रहता है ठीक है एक तो आपको sales नहीं करना पड़ता तो sales का target pressure बिलकुल नहीं है second thing आपका operations लोग इसलिए भी बढ़िया मानते हैं क्योंकि लोग नहीं चाहते कि यार sales करें field में जाए target pressure बढ़ा काम करें तो operations को ज़्यादा और operations में सबसे पहले बात आपका जो timing होता है वो बहुत ज़्यादा रहता है जितनी files आती है फाइल क्लोज करने का रहता है ठीक है और आपका जो भी request आती है ठीक है सर्विस request जो आती है उसको close करने का रहता तो back end team का जो काम होता operations वालों का उनके पास भी target होते हैं वाट टोटल कितनी files आए उन files को complete करना रहता है फिर चाहें आपका उसमें जोग timing आपका चाहें दस गंटे लग जाए ग्यारा गंटे भी लगए ठीक है तो operations का काम अच्छा है बहुत best है अब एक वार हम थोड़ा sales की तरह मूब करते हैं ठीक है अगर हम sales की बात करें तो sales में और ज्यादा benefit है टार्गेट सबसे ज्यादा है प्रेशर है ठीक है benefit कहां पर है अगर आप sales में proper काम करते रहते हैं तो सबसे पहले growth होती है आपकी growth के साथ साथ आप कहीं switch करके जाते हैं तो salary package और hike और selection जल्दी होता है ठीक है थार्ड आपका अगर आप sales में लगे हुए हैं तो कोई भी company आपको उठा लेती है बेसे retail banking के लिए उठाएगी ठीक है और सबसे most अच्छी जो things है जो sales करते हैं ठीक है sales में एक चीह का ज्यादा benefit है sales आपके mind को बिल्कुल fix रखती है संतुलन जिसे बोलते हैं mentality जो आपकी होती है इसको fix रखती है ठीक है टार्गेट जितना आपके उपर आएगा जितना pressure आएगा आपका mind उतना ही direction में काम करेगा ठीक है operations में क्या रहता ना operations में आपका mind जो है इधर उदर भी divert हो जाता है ठीक है sales में नहीं होता field में अगर आप दोड़ रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको एक experience count होगा नए लोगों से मिलनेगा कि actually में लोग bank के बारे में क्या सोचते हैं actually में लोग sales के बारे में क्या सोचते हैं मुझे कैसा लगता है bank का employee होके field में जाना experience नए लोगों से मिलनेगा उनकी thinking को consume करने का यह सारी चीज़ हमें मिलती है ना field में जाने से ठीक है और वहीं आप अगर virtually काम कर रहे हैं तो कुछ sales में इतना सीखने के लिए कि आप सीखने ही नहीं पाएंगे proper sales में सीखने के लिए product की knowledge बहुत ज़रूरी है product knowledge रखिये सारी चीज़ होगी ठीक है और अब हम operation की तरफ थोड़ा move कर लेता operations बहुत अच्छी जोग है mostly लोग operations back end की job खोशते हैं कि हाँ salary अच्छी मिले लेकि मिलेगी ज्यादा काम भी नहीं रहेगा ठीक है अगर ज्यादा काम नहीं रहता है salary अच्छी मिलती है मैं जानता हूं तो obviously आप operations में जाना चाहेंगी कि चलो या timing काई तो इस से हुए ठीक है 9 से 9 कर लेंगे क्या जाना है ठीक है लेकिन sales में target भागना पड़ेगा तो तो mostly जो लोग हैं banking sector में देखता हूं operations की तरह move ज्यादा करते हैं sales से बहुत ज्यादा घपराते हैं जबकि मैं यह कहना चाहूं operation अपनी जगा है वैस्ट है sales अपनी जगा है sales में growth बहुत जद्दी है operations में late होती है growth ठीक है sales में आप customer का experience गेन करते है customer के problems को face करते है field में जाके नए-नए customer का opinion लेते हैं ठीक है operations में यह सब नहीं होता है operations में system में बैठ रहेंगे files आएंगे आपको वैस file चेक करके close करनी है तो operations में जो काम रहता है वो काम आपका बिलकुल office से जुड़ा हुआ है proper office यह field work भी रह सकता है आपका retail banking है तो field work भी हो सकता है वर्चुली भी हो सकता है phone call के करो ठीक है तो differentiate बहुत ज्यादा पड़ जाता है operations बिलकुल different sales बिलकुल different अब दोनों में से कौन सी job best है मैं बता देता हूं आपको मेरा अपना experience रहा है वो sales में रहा है retail banking में रहा है तो मेरे according sales best है क्यों best है क्यों sales में target place है तो आपके mind को focus र बेचना सीख जाते है convincing power आपकी बहुत हाई हो जाती है customer से बात करते है knowledge आपको बहुत गेन होती है क्योंकि कुछ customer को बहुत ज्यादा knowledge होती है market की जब आप उनसे बात करते हैं तो आपको भी नहीं नहीं चीज़ें सीखने हो पता चलती है ठीक है यह benefits है आपके retail banking के second thing को सिखा के आते हैं तो कहीं ना कहीं जो हमारा connection customer से reality में बनता है वो हमारे collector को हमें behavior को सो करता है और customer हमारे हमें याद रखते है operations में सारे चीज़े backend महोंगी ना आपके operations में face value रहती है right ना आपके operations में कोई customer आपको जानता है backend का सारा काम कर रहे हैं तो कभी future में in case अगर रहनत करनी पड़े तो मेरे according operations वर्क उनके लिए best है जो प्रॉपर ऑफिस वर्क चाहते हैं जो comfortable zone में रहना चाहते हैं लेकिन जो uncomfortable zone में रहना चाहते हैं ना उनके लिए मेरे experience है और मेरे knowledge के according sales is best target रहेगा सबसे पहले जात रहेखे प्रेसर भी रहेगा ठीक है आपके boss growth बहुत जल्दी है sales में बहुत जल्दी किसी भी company में जाएंगे आप sales में retail में company तुलंत उठा लेगी अच्छी हाएक अच्छी salary ठीक है second thing अगर operations में time management का थोड़ा problem बह सकता है ठीक है जितनी files आती ही close करनी करनी है back end में काम करेंगे office में proper AC में comfortable zone में आ जाएंगे ठीक है यहां आपकी customer से कोई बात नहीं होगी कोई role ही नहीं है customer से बात करने का यहाँ ठीक है experience आप operations का gain करेंगे तो आप customer का opinion को कभी नहीं सब्सक्राइब करी operations में नहीं मिल या banking sectors आ रहे हैं retail में मिलगी तो आपको बड़ा problem हो जाती है जबकि retail वाला बंदा operations को future में handle कर लेगा अगर वो retail में चीज़ों को handle करना जानता है ठीक है तो वो operations को manage कर लेगा नहीं कि operation वाले को retail में नाल देंगे तो problem के रिएट हो जात 40% clear वाल लेकिन best सबसे अच्छा है ना comfortable zone में जाना है आपको और तो operations में जाईए uncomfortable zone में रहना है और target producer को झेलना है ठीक है नहीं चीज़े सीखनी है सबसे ज्यादा तो आप retail banking में जाईए जिसको sales बोलते हैं प्रॉपर ठीक है इन sales में बहुत सारी चीज़ा आप सीखते है जो कि आप operations में नहीं सीख पाते हैं तो मेरे according सबसे best जो रहता है वह रेटेल बैंकिंग जहाँ पर sales का काम रहता है आईओ तफ होगा, target easy नहीं होते है, सारी चिकी एजी नहीं होते है, सीखने को जो sales में मिलसकता ना, retail banking में आपको मिल सकता है, वो आपको operations में नहीं शीख पाते है, तो different रहता है, ठीक है, अब जो लोग operations का काम करता है, उनके लिए operations best रहेगा, जो retail banking में उनके लिए बेस्ट रहेगा चोई सब्सक्राइब करना मैंने आपके लिए क्रिएट कर दिया कि आपके लिए क्या बैस्ट रहने बाला है तो अकॉर्डिंग टू मी जो आपको ठीक लगता है अप अपरेशन जोईन कीजिए अपॉर्चिनिटी कहा मिले सबसे पहले फोकस कीजिए अपॉ आपरेशन में आप बहुत सीखेंगे बाट ऑपरेशन से बैक एंड का काम के बैक एंड में सिस्टम कैसे काम करते हैं तो यह एक्स्पीरियंस भी बहुत इंपोर्टेंट रहने वाला है आपके फ्यूचर के लिए सो जहां अपॉर्चिनिटी मिलते हैं जिस भी बैंक में मिलती है कोई सावी बैंक को HDFC हो गया सबद्रण से एंड कर काम का सबड बैंक सर अबनर अंड को एंड पमіш लिए और खर नहीं से के लागल सकत升। उड सका लेई तो अपरे लेडिक सब्सक्त गइन खेंड बाट धुम्पत अधय पहूंड सो मांड यह बाल रहना के लेख में बैंक आश.जर्ण रह एम अंड क for my bank so I am happy, right now I am happy because I am working with a big brand of India so if you have opportunity then don't think about Pacer target right now, always think about the job opportunity always think about your family always think about your dream job always think about your bright future career then every job will be easy for you will be possible for you so join any opportunity if you have if you have any offer letter then join this if you have any issues, problems, telegram link available message, what's your number, message, call comment, comment, search, but according operations and retail banking where are you going to learn where are you going to learn proper video, retail banking sales and operations so you have help for you okay, so join your opportunity बहुत अच्छा सीकिंग है यहां पर जो हम management पढ़ते हैं बबा बगएра में हम realty में face करते हैं कि boss क्या होता है हमारी team leader क्या होते है वह सारी चीजिंग हम reality में face करते है कब हमें लगता है जो हमने पढ़ा practically हम कर रहे हैं तerson जा रहा है काम करने मा अच्छा लग रहा है टार्गेट हाई प्रेसर हैं September हो जाएंगे टाइम लेकर जब मैनेज करना प्रॉपर सीख गए तो सार्वी चीजे बैस्ट हो जाएंगी आपके लिए फिर कोई चीज सीखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है अगर आप एक बार प्रोडेक्ट नॉलिज शीख कर साड़ी चीज़ें तो आप रिटेल में अच्छे से परफॉर्म करेंगे और आप ऑपरेशन्स में भी अच्छे से काम करेंगे तो सीखने के लिए थोड़ा टाइम कीजिए टार्गेट प्रेसर जील लीजिए ठीक है मजबूती लाइए अपने माइंड के अंदर अगर हमारा माइंड पावरफुल हो जाएगा ना चीजों को जीलते जलते तो हम आगे आने वाले 60 साल 70 साल जब तक वर्क करेंगे हम सारी चीजों को भीन चीजों को मैनेज कर सकते मैं सो मेरी एड़ाइज यह ही है कि टार्गेट प्रेसर हैंगे अकर नीया बैंकिंग सेक्टर में रहे हैं तो यह हमारे फ्यूचर के लिए बहुत अच्छे हो आगे आने बहुत साल उसके साथ एक चीज़ों ज्यादा लंबी बोलने के लिए बहुत कुछ आप एक वीडियों हमें एक्स्प्लेन नहीं कर सकते हैं जॉब के साथ साथ जो भी आपका ड्रीम से दोस्त टाइम निकाल करें उस पर जरूर काम करना है कि कोई प्रॉपर जॉब में आप लगे रहे ठीक है और आपने अपने ड्रीम से पर काम नहीं किया तो आपको एक दिन बहुत रिग्रेट फील होगा बहुत रोईंगे भी आप पड़ वहां पर कोई उप्सें नहीं होगा मूब करने का तो अपने ड्रीम से काम करें किसी को डांस करना पसंद आपको करिए बॉक्सिंग कुष्टी जो भी आपको चाहिए यूटूब पर काम करना ब्लॉगिंग करना बुक्स पढ़ना लिखन जो भी तो वह सारी होबी अपनी कंटिन्यू रखिए गा ड्रीम अपनी कंटिन्यू रखिए और उसके साथ साथ जॉब रखिए बेक एंड में ताकि आपके लिए ईजी हो जाए सर्भाइब करना है यहां भी एक्सपिरियंस आएगा वहां भी आप सीखेंगे तो दोनों च है जिन को को इस च च massively cig ढूंग हो जैदा मेरे चाहिँ ऐधा मैं युदियो ज्यादा मोडिवेयसन वाली कीड़ेंग करता हूं किया मैं शॉल जो अब्यों मैं करता है करते हैं ऐसी सपोर्ट करते रहे हैं और जुड़े रहे मेरे यूटूब चैनल करियर कोचिंग ब्लॉक से और फ्यूचर में बहुत सारी चीच है स्टार्ट करने वाले जो निउ स्टुडेंट्स के लिए निउ जोनी के लिए बहुत हैल्फूर रहने वाले हैं इजी टार्गेट को हैंडल करना और सारे एजूकेशन में कैसे क्या करियर गाइडन्स को लिए के प्रॉपर काम करने वाले हैं इस यूटूब चैनल पर तो जितना हो सकते अब भी जुड़ ज सारी चीयों के यहां मिल सकें सीख सकें तो थैंक यू है आप सब अपना ध्यार के अपनी फैमिली का all the best best of luck for your future फिर मिलेंगे ऐसे वीडियो थैंक यू